Shikhar Dhawan के साथ बीसीसीआई की नाइंसाफी, जिम्बाब्वे दौरे के लिए पहले कप्तान बनाया, फिर क्यों हटाया? क्या धवन को sideline करना चाहते हैं सिलेक्टर? क्या गब्बर की करियर खत्म करने की हो रही है साजिश? जब वेस्टइंडीज को घर में रौंदा तो क्यों सिलेक्टर ने गब्बर के साथ किया धोखा? फैंस खफा, क्या धवन के साथ सही हुआ? team India का ऐसा शेर जिसके नाम सुन लेने भर से विरोधी खेमे में हलचल मच जाती है। इसके बल्ले के गरज से अच्छे-अच्छे गेंदबाजों की लेंथ लाइन बदल जाती है। इसके कप्तानी के गदर देख गदगद हो जाते हैं फैंस। ऐसे दिग्गज के साथ हुई है महा नाइंसाफी। जुम्मा जुम्मा चार रोज पहले ही वेस्टइंडीज को घर में धोने वाले गब्बर की कप्तानी से हो गई है छुट्टी। भारतीय सिलेक्टर्स ने पहले शिखर धवन को जिम्बाब्वे के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए कप्तान बनाया था, लेकिन गुरुवार को कप्तानी से हटा दिया, वह भी बिना कोई कारण बताए। अब चोट के बाद वापसी कर रहे लोकेश राहुल को team India की कमान सौंप दी गई है। खबर है कि लोग खबर है कि लोकेश राहुल ने जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज से पहले फिटनेस टेस्ट पास कर लिया, जिसके बाद सिलेक्टर्स ने धवन की जगह राहुल को कप्तानी सौंपने का निर्णय लिया। सिलेक्टर्स का ये तुगलकी फरमान बड़ा हैरान करता है, क्योंकि जब सिलेक्टर्स ने जिम्बाब्वे के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए भारतीय दल का चयन किया तो धवन को कप्तान बनाने के साथ ही लोकेश राहुल चोटिल होने के बाद भी टीम में शामिल किया। ऐसे में सिलेक्टर्स को मालूम ही था राहुल सीरीज से पहले सौ फीसदी फिट हो जाएंगे, तो धवन को कप्तान बनाया ही क्यों था। सीधे लोकेश राहुल को कप्तान बना देते तो धवन को यूं ही रुसवा ना होना पड़ता और गब्बर के फैंस को निराशा का सामना नहीं करना पड़ता। खैर छोड़िए, सवाल तो यहाँ भी है, जब रेगुलर कप्तान रोहित के गैर मौजूदगी में धवन की कप्तानी में team India लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रही है तो कप्तान जिम्बाब्वे दौरे के लिए कप्तान बदलने की जरूरत ही क्या थी? क्या राहुल धवन से बेहतर कप्तान है? बिल्कुल नहीं। गब्बर और सिलेक्टर्स की चहेते यानी लोकेश राहुल की कप्तानी की तुलना करके देखिए। धवन ने पिछले साल जुलाई में श्रीलंका के खिलाफ पहली बार भारतीय टीम की कप्तानी की थी और उसके बाद अब हाल ही में वेस्टइंडीज दौरे के लिए वहां कप्तान चुने गए थे। गब्बर की कप्तानी में team India ने दोनों ही सीरीज जीती है। वेस्टइंडीज के खिलाफ जहां भारतीय टीम ने तीन वनडे मैच की सीरीज में पहली बार उसके घर में क्लीन स्वीप किया था। श्रीलंका के खिलाफ दो एक से सीरीज अपने नाम की थी। इसके उलट के राहुल के कप्तानी में भारत ने इस साल जनवरी में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ साल जनवरी में दक्षिण अफ्रीका का दौरा किया था। इस दौरे पर भारत ने तीन वनडे मैच खेले थे और सभी हारे थे। राहुल ने एक टेस्ट, तीन वनडे सहित अभी तक चार इंटरनेशनल मुकाबले में भारत की कप्तानी की है और सभी में हार ही मिली है। ऐसे में फैंस पूछ रहे हैं किस काबिलियत के बदौलत भरोसे जिम्बाब्वे दौरे के लिए धवन से कप्तानी छीन राहुल को दी गई और धवन के लगातार सक्सेस के बावजूद धवन के साथ इतनी बड़ी नाइंसाफी क्यों की गई?